अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to Law Wits. जैसे कि हम कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ में british Constitution डिस्कस कर रहे हैं और इससे पहले वाली वीडियो में आपको बताया था कि British Parliament क्या होती है और उसमें कितने मेंबर्स और चैम्बर्स में वो कंपोजिट है और साथ साथ उसके फंक्शंस हमने देखे थे। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उसका अपर हाउस जो कि House of Lords है। इससे पहले हम House Of Commons जो है वो डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी थी तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रही हूँ, आप प्लीज़ उसे देखें पहले, फिर इसके बाद आपको बेहतर समझ आएगा House of Lords के हवाले से। So basically House of Lords जो है वो British Parliament का अपर हाउस है और जो ब्रिटिश की पार्लियामेंट है वो बाई कैमरल है, यानी टू हाउसेस पर मबनी है। अपर हाउस जो है वो House of Lords है और जो लोअर हाउस है वो House Of Commons है, जो कि हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। और British Parliament का House Of Commons ही जो है हाउस वो सबसे ज़्यादा पावरफुल है rather than the House of Lords. जबकि अगर हम नेमली देखा जाए तो हमें लगेगा कि House of Lords जो है वो पावरफुल होगा, लेकिन ऐसा नहीं है बिल्कुल भी। But previously it was the most powerful house of the British Parliament. अगर हम इसकी एवोल्यूशन देखें, जैसे हमने पहले भी डिस्कस की थी कि British Parliament किस तरह से वजूद में आई, तो वो ये है कि जैसे कि हमें पता है 1215 में Magna कार्टा आया, जिसमें मोनार्क की पावर्स को सब ख़त्म कर दिया और उसकी पावर को जब ख़त्म कर दिया गया एक तरह से, तो जो बैरन्स थे, जिन लोगों ने उस टाइम पे से Magna कार्टा को साइन करवाया था किंग जॉन से, उन्होंने उस टाइम एक काउंसिल बनाया ताकि देखा जाए कि जो Magna कार्टा के प्रोविजंस है उस पर किंग अमल कर रहा है या नहीं कर रहा। फॉलो नहीं करता था, उस पर इम्प्लीमेंटेशन नहीं रखता था Magna कार्टा पर, तो जो वहाँ पर great council बनाया था उन बैरन्स ने, वो उसकी वॉयलेशन पर अगर किंग उन्हें वॉयलेट करता तो वो उसकी प्रॉपर्टी तक को सीज़ कर सकते थे। मतलब इतनी ज़्यादा पावर जो है वो उस टाइम पे great council को थी और उस काउंसिल को ही रेफ़र किया जाता है कि वो यूके की फ़र्स्ट पार्लियामेंट थी जो कि 1236 में बनाई थी और उसी में ही जो थे जस्ट 25 बैरन्स थे और वो House of Lords पर मबनी थी जस्ट उस टाइम पर। और इसीलिए कहा जाता है कि जो यूके की पार्लियामेंट थी वो बेसिकली यूनिकैमरलिज्म पर थी, मतलब वहाँ पर जस्ट वन हाउस था। लेकिन टाइम टू टाइम कॉमन लोगों को भी लिया गया और House Of Commons भी बनाया गया उसमें, लेकिन तब भी House Of Commons की पास कुछ पावर्स नहीं थी, House of Lords की पावर्स जो थी वो हाई होती थी। लेकिन टाइम टू टाइम यूके में पावर के लिए लड़ाइयाँ होने लगी, जंगें हुई बहुत बड़ी बड़ी, हाउस ऑफ रोसेस हुए, जैसे कि सॉरी वार ऑफ रोसेस, और साथ साथ उधर रेवोल्यूशंस आए बहुत सारे, जिसके बाद अब अगर देखा जाए तो वहाँ पर जो मुकम्मल एक टाइम पर एब्सोल्यूट मोनार्की होती थी और अब वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की हो गई है और पार्लियामेंट जो है वो सुप्रीम है और पार्लियामेंट में भी House Of Commons सुप्रीम मतलब है सॉवराइन और House of Lords नहीं है। जबकि अगर हिस्टोरिकली हम बैकग्राउंड ट्रेस कर रहे थे तो ट्वेल्व थर्टी सिक्स में जब great council बना तो वो जस्ट House Of Lords पर मबनी था। तो इट मीन्स तब जो है वो तमाम powers House of Lords के पास थी और वो यूनिकैमरलिज्म पर था। लेकिन अब जो है वो बाई कैमरल है। तो सत्रह सेंचुरी तक अगर देखा जाए तो तमाम powers House Of Lords के पास थी, लेकिन फिर एक डेट जो है हिस्ट्री में है कि 19 मार्च 1649 को House of Lords को मुकम्मल तौर पर एबोलिश कर दिया गया हाउस ऑफ कॉमन ने, कि ये यूज़लेस है और इसका कोई काम नहीं है। इसीलिए हाउस ऑफ कॉमन ने एबोलिश किया 19 मार्च 1649 को House of Lords को, और साथ ही बाद में वापस ऐसा हुआ कि वो पावर में आ गए कुछ सालों बाद, लेकिन फिर वापस 1911 में act of parliament आया जिसमें तमाम पावर्स अब तक के लिए जो है सिर्फ़ और सिर्फ House Of Commons के पास चले गए, House of Lords है लेकिन वो सिर्फ नाम के लिए है, ठीक है। और 1688 में ही जो है वो ग्लोरियस रेवोल्यूशन आया, जहाँ पर पता चला मतलब कि जो पार्लियामेंट है वो ही सॉवरेन है, पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी हाँ ग्लोरियस रेवोल्यूशन से आई। अच्छा, तो हम House of Lords देख रहे हैं, ये था हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। और अब जो है वो House of Lords की कोई वैल्यू नहीं है, बस उनका काम क्या होता है कि वो एक हाउस में बैठते तो हैं लेकिन उनका लॉ मेकिंग पर भी इतना काम नहीं है। जैसे कि मिसाल के तौर पे हमारे पाकिस्तान में जो सेनेटर्स हैं और उधर जो है वो पेयर्स होते हैं ना, जो House of Lords के मेंबर होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है कि वो पेयर्स हैं, और हम जैसे सेनेट के मेंबर्स को सेनेटर्स कहते हैं तो वहाँ पेयर्स कहते हैं। तो यहाँ पर भी सेम वही बात है कि जैसे हमारे यहाँ भी लॉ मेकिंग अगर अगर हाउस ऑफ कॉमन में हो रही है, हमारे यहाँ नेशनल असेंबली जो है उसमें अगर कोई बिल बनता है तो वो सेनेट में जाता है, अगर सेनेट पास करती है तो ठीक है, अगर नहीं भी करती तो वो एक टाइम पीरियड पर्टिकुलर है, उसके बाद ऑटोमेटिकली वो एसेंट के लिए चल जाता है। तो यहाँ पर भी यही है, लेकिन यहाँ पर House of Lords के पास सिर्फ और सिर्फ एक पावर है कि वो डिले कर सकती है, वो भी सिर्फ एक साल के लिए, और कोई पावर नहीं है कि वो रिफ्यूज़ कर दे या अमेंड कर दे, इस तरह का कोई पावर नहीं है। जबकि हमारे पास सेनेट के पास इस तरह के पावर्स हैं। तो मतलब House of Lords के पास जो लॉज बैठे हुए हैं उधर, उनके पास कुछ पावर्स भी नहीं है, और वो हैं कौन, आपको अगर वो भी पता चले कि वो होते कौन हैं तो आप कहें कि वाकई इनके इनको क्या लॉ मेकिंग करवानी है। तो वो ऐसे लोग होते हैं। जैसे कि जो मेंबरशिप दी जाती है अच्छा House of Lords जो है यहाँ पर वो सिर्फ़ और सिर्फ वो लोग आ, आते हैं जो कि नोबल फैमिली से हों या फिर उन्हें कोई बहुत बड़ा कारनामा अंजाम दिया हो या किंग उनसे बहुत खुश हुआ हो तो वो उन्हें मेंबरशिप दे देता है House of Lords की। और House of Lords में जो भी पेयर्स आते हैं, लोग आते हैं मेंबर्स जिसके, वो अपॉइंट होते हैं, अपॉइंटेड बाय द मोनार्क, ठीक है। और यहाँ पर अब भी जो प्रैक्टिकली अपॉइंट होते हैं वो भी पार्लियामेंट जो है House Of Commons की या कैबिनेट की जो मोनार्क है वो कंसेंट से उन्हें अपॉइंट करता है। अब ये होता है क्योंकि अब डाइवर्जन है थ्योरी और प्रैक्टिस में, जबकि पहले ऐसा नहीं होता था, वो उसका जो दिल करता है उसे वो अपॉइंट कर सकता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। तो बहरहाल यहाँ पर जो है सिलेक्शन होती है House of Lords में, जबकि House Of Commons में इलेक्ट होकर आते हैं सारे मेंबर्स। इसीलिए यूके में जो है वो मिक्स्ड है, मतलब ब्लेंड है अमंग मोनार्की, डेमोक्रेसी और एरिस्टोक्रेसी, क्योंकि एरिस्टोक्रेसी यहाँ पर आ गई House of Lords में, यहाँ पर नोबल लोग आते हैं या कोई बहुत किसी ऐसा बंदा जिसे किसी जगह पर अवार्ड मिला हो तो वो मोनार्क उससे खुश होकर उसे मेंबरशिप दे देता है House of Lords की, या फिर उसके ख़ुद के ख़ानदान के जो रॉयल ब्लड वाले लोग हैं वो उन सबको दे देता है, या कुछ life members होती हैं, स्पिरिचुअल लीडर्स होते हैं और उनके बिशप्स होते हैं, उन्हें मेंबर्स, मतलब इस तरह के लोग जो हैं उन्हें वो उधर अपॉइंट कर देता है। तो यहाँ पर जो लोग आते हैं वो एंटी एरिस्टोक्रेसी पर आते हैं, जबकि अगर House Of Commons को देखें तो वहाँ पर डेमोक्रेसी पर आते हैं। किस तरह? क्योंकि वो इलेक्ट होकर आते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं पीपल को। और पार्लियामेंट में तीसरा बंदा जो है वो मेन मोनार्क है, और मोनार्क क्या, वो मोनार्की है, ठीक है, बादशाहत जो चल रही है, मतलब यहाँ पर ब्लेंड है इन तीनों का। तो बहरहाल सबसे पहले जो उधर मेंबर होते हैं वो रॉयल फैमिली के होते हैं। अब रॉयल फैमिली में मेंबर से मुराद जो मोनार्क के कज़न्स हो गए, रिलेटिव्स हो गए, ब्लड रिलेशंस में जो आते हैं मेन, वो लोग जो हैं वो इधर के मेंबर्स होते हैं, वो members of Royal Family में आ जाएंगे, वो भी लॉर्ड्स होते हैं। लेकिन इन सब की पर्टिकुलर क्वालिफिकेशन है, हर तरह के जो मेंबर्स हैं उनकी पर्टिकुलर कोई ना कोई क्वालिफिकेशन होती है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मेंबर of Royal Family का अगर कोई आ रहा है तो उसे ट्वेंटी वन ईयर्स ओल्ड होना चाहिए लाजमी, ठीक है। और वो जो जनरल क्वालिफिकेशन होती है उस टाइप की कि जैसे मिसाल के तौर पे वो इंसेन नहीं होना चाहिए, या डिसक्वालीफाइड बाय एनी कोर्ट नहीं होना चाहिए, या तो फिर बैंकरप्ट नहीं होना चाहिए। इस तरह के जो जनरल हमारी क्वालिफिकेशंस डिसक्वालिफिकेशंस होती हैं वो यहाँ पर इम्प्लीमेंट होती हैं और पर्टिकुलर हैं हर मेंबर की। जैसे मेंबर of Royal Family में है कि ट्वेंटी वन ईयर्स का होना चाहिए। इन्हें members of Royal Family को हम ये भी कह सकते हैं कि ये वेटिंग पर होते हैं, मतलब कि यहाँ पर जो मेंबर्स होते हैं रॉयल फैमिली के वो ये वो लोग होते हैं जो मौजूदा मोनार्क के बाद इनकी बारी आएगी, मतलब कि मौजूदा जो मोनार्क है उस जगह पर उसके बाद ये लोग जो हैं वो मोनार्क बनते हैं। तो जब तक के लिए इन्हें House of Lords में वेट के लिए लॉर्ड बना दिया जाता है, ठीक है। तो सेकेंडली hereditary Peers ये वो होते हैं जो कि जिनके विरसे में चलती आ रही है कि वो पेयर हैं। जैसे मिसाल के तौर पे मोनार्क ने, मोनार्क किसी बंदे से खुश हुआ या फिर किसी रिप्रेजेंटेटिव ने या किसी भी बंदे ने उनके उस टाइम पर आ, कोई अच्छा काम किया तो मोनार्क कहता है कि आप क्या आपकी जो आगे की नस्लें भी होंगी वो हमारे House of Lords के मेंबर रहेंगी। ठीक है? तो फिर वो वाले जो होते हैं उन्हें कहते हैं hereditary Peers. मतलब कि एक बंदे के कारनामे पर उसकी आगे की जो भी नस्लें आती हैं और उनके जो लोग होते हैं वो भी सब House of Lords के मेंबर रहते हैं। लेकिन इस मामले में बहुत ज़्यादा इशू हुआ था, यहाँ तक कि House of Lords act बनाया गया 1999 में, जिसमें से बहुत सारे जो hereditary Peers हैं उन्हें हटाया गया क्योंकि वे बहुत सारे हो गए थे। और अभी जो फिर उसमें 92 जो है वो बनाए गए कि ये परमानेंट होंगे, उसके अलावा नहीं। तो ये hereditary Peers का बहुत ज़्यादा इशू हुआ था उस टाइम पर कि इसके लिए एक एक्ट भी बनाया गया। थर्डली हैं life members. Life members वो होते हैं कि वो मेंबर, वो लोग जिन्होंने कोई अपनी ज़िंदगी में ही अच्छा काम किया है और उन्हें अपनी ज़िंदगी तक के लिए सिर्फ मेंबर बनाया गया है। ठीक है, जैसे मिसाल के तौर पे किसी ने कोई अवार्ड लिया या कोई बहुत बड़ा एम्बेसडर रहा और उसने अच्छे काम किए अपने मुल्क के लिए, या कोई भले कोई एक्टर ही क्यों ना हो, इस तरह के जो लोग होते हैं या कोई अच्छी सर्विसेज दी और नेशनल कॉज के लिए, ठीक है, मतलब कि आपको नेशनली तौर पर उन्होंने कोई बहुत अच्छी सर्विसेज दी, अब ये सिविल सर्वेंट्स भी हो सकते हैं, तो मोनार्क उनसे खुश होकर कहता है कि जब तक आपकी ज़िंदगी है आप यहाँ पर लॉर्ड बने रहेंगे। तो मेन डिफरेंस हेरिडिटरी और life members में यही है कि हेरिडिटरी में नस्ल भी जो उनकी आगे आती है उन सब के लिए लॉर्ड जो है वो बने रहते हैं, नस्ल बर नस्ल। और जबकि लाइफ मेंबर में एक बंदा जिसने अच्छा काम किया और उसे लॉर्ड बनाया गया तो बस उसकी लाइफ तक है वो लॉर्ड, अपनी ज़िंदगी तक, उसकी आगे औलाद जो है वो लॉर्ड नहीं बनेगी। इसमें ये मेन डिफरेंस है। इसके बाद फोर्थ और फिफ्थ कैटेगरी है वो है members of Scotland and Ireland की, जो कि रिप्रेजेंट करते हैं अपने अपने स्टेट्स को। और यहाँ पर स्कॉटलैंड के जो मेंबर्स होते हैं उनकी सिक्सटीन परमानेंट सीट्स हैं House of Lords में, और आयरलैंड की ट्वेंटी एट परमानेंट सीट्स हैं, वो भी House of Lords में, ठीक है। और सिक्सली इसकी जो कैटेगरी है वो है Lords of Appeal की। तो हिस्टोरिकली यहाँ पर जो है वो लोग होते थे और अभी भी होते हैं कि जो जुडिशल ऑफिसर या जुडिशल से कहीं ना कहीं जुडिशरी से रिलेटेड थे और रिटायर्ड हो चुके हैं, तो वहाँ पर इन्हें बिठाया जाता था House of Lords में और वो अपील सुनते थे तमाम लोअर कोर्ट्स की। लेकिन अब तो यूके में एक सुप्रीम कोर्ट बन गया है और वही फाइनल उनकी आ, होती है अपीलेट कोर्ट। लेकिन पहले ये होता था कि जो तमाम लोअर कोर्ट्स की अपील्स थी वो सब House of Lords में जाती थी। तो यहाँ पर देखें तमाम पावर जो है वो आ रही हैं एक ही की तरफ। जैसे मिसाल के तौर पे अब जुडिशरी यहाँ आ गया और लेजिस्लेशन तो ये पहले ही है और एग्जीक्यूटिव भी यहीं से जाते हैं किस तरह से कि वो House Of Commons से इलेक्ट होकर जाता है प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर। तो दैट मीन्स तमाम पावर्स एक ही जगह हैं यहाँ पर। लेकिन अब जो है वो तो सुप्रीम कोर्ट अलहदा से बना दिया गया है, वरना पहले Lords of Appeal फाइनल जो है फाइनल जो होते थे वो House of Lords में बैठते थे जो तमाम लोअर कोर्ट्स की सुनते थे, ठीक है। और इनकी भी जो है वो सीट्स फुल लाइफ की होती थी। तमाम ज़्यादातर लोगों की जो सीट्स हैं वो लाइफ के लिए होती हैं, ज़्यादातर ऐसा होता है। और सेवेंथली लास्ट जो है इसकी कैटेगरी वो है spiritual Lords की। spiritual Lords वो होते हैं जो यूके में जो जैसे चर्च होते हैं और उनके हेड होते हैं, बिशॉप्स वगैरह, वो इधर बैठते हैं और उनकी परमानेंट सीट्स होती हैं। जैसे कि ट्वेंटी सिक्स अभी हैं फ़िलहाल इन नंबर spiritual Lords की। तो ये सब थे वो लोग जो house of law house of lords के मेंबर बनते हैं। ये तमाम उनकी कैटेगरीज थी सेवेंथ टोटल। और रेजिग्नेशन में इसी तरह है कि जो इनेक्टमेंट हुई थी एक लॉ की peerage act 1963 में, उसमें ये कहा गया था कि जो hereditary Peers हैं वो जब अपॉइंट होंगे तो उसके ट्वेल्थ मंथ बाद उन्हें रिज़ाइन करना होगा। क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया hereditary Peers वो होते हैं जो नस्ल दर नस्ल चलते हैं। इट मीन्स कि वो बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसीलिए यहाँ पर एक एक्ट peerage act बनाया गया 1963 में सिर्फ hereditary Peers के लिए ही ख़ास तौर पर कि जब ये अपॉइंट होंगे तो उन्हें एक साल ही सिर्फ वो बैठेंगे House of Lords में, उसके बाद वो रिज़ाइन कर देंगे। तो इस तरह से इनकी रेजिग्नेशन है। हाँ, मेन अब जो हम इसकी डिस्कस करेंगे वो पावर्स एंड फंक्शंस हैं कि House of Lords की फंक्शंस हैं क्या। हाउस ऑफ लॉर्ड तो है ब्रिटिश में, ब्रिटेन में, लेकिन उसके फंक्शंस क्या हैं, वो करता क्या है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि वो मामूली से फंक्शन है, उसके कोई ख़ास फंक्शन नहीं है। अगर लेजिस्लेशन में देखा जाए तो उसमें भी इसके कोई ख़ास फंक्शंस नहीं है। जैसे कि पहले आपको बताया कि एक जैसे model Parliament में सिर्फ और सिर्फ यूनिकैमरलिज्म था, तो जब तो इनकी लॉ मेकिंग होती थी, लेकिन अब जब से बाई कैमरल है और House Of Commons जो है वो ज़्यादा उसके पास पावर है और वो ही सारी लॉ मेकिंग करती है, तो ज़रूरी नहीं है कि अगर वो अगर भेजते भी हैं House of Lords में तो उनकी जो भी वो हाउस ऑफ लॉर्ड के बाद ये तक पावर नहीं है कि वो रिफ्यूज़ कर सके या फिर अमेंड करे, अमेंडमेंट्स करने का उन्हें कह सके। वो सिर्फ ये कर सकता है कि डिले कर सकता है, वो भी up to one year only. अगर इस तरह हुआ है कि हाउस ऑफ कॉमन में उसकी रीडिंग्स हो चुकी हैं और दो जो है सेशंस भी हो गए हैं, तो अगर तीसरा सेशन हो रहा है तो हाउस ऑफ कॉमन पर भी ये लाजिम नहीं है कि वो हाउस ऑफ लॉर्ड को वो बिल पास करे, वो डायरेक्टली जो है रॉयल असेंट के लिए भी मोनार्क को दे सकते हैं। मतलब लेजिस्लेशन पावर्स कुछ है नहीं, मतलब तमाम पावर जो है वो हाउस ऑफ कॉमन के पास ही है, all in the end. Secondly financial legislation मतलब कि मनी बिल। फाइनेंशियल लेजिस्लेशन की बात आती है तो यहाँ पे मनी बिल की बात आ जाएगी। तो यहाँ पर भी 1911 का जो एक्ट है एक्ट ऑफ पार्लियामेंट, उसमें भी यही कहा गया है कि अगर कोई मनी बिल पास हो चुका है House Of Commons से तो फिर उसे अप्रूवल के लिए लॉर्ड्स के पास भेजा तो जाता है, लेकिन उनके पास सिर्फ टाइम होता है कि वो वन मंथ के अंदर अंदर अप्रूव कर दें। अगर वो वन मंथ के अंदर भी अप्रूव नहीं करते तो वो ऑटोमेटिकली कहाँ पर भेज देंगे, क्वीन के पास, कि वो एसेंट लें, रॉयल एसेंट। मतलब फाइनेंशियल लेजिस्लेशन में भी उनके पास ये थोड़ा सा जो है वो है अमल दखल, वरना ख़ास नहीं है कि वो अगर वन मंथ के अंदर अंदर दे देते हैं ठीक है, अगर नहीं भी देंगे तब भी कोई इशू नहीं है, वो आगे चल जाता है। ठीक है। थर्डली जो है जुडिशल पावर्स में मेन अभी मैंने आपको पहले ही बताया कि वहाँ पर हाउस अपीलेंट जो है वो लॉर्ड्स होते थे, Lords of Appeal, फाइनल जो उनकी अथॉरिटी होती थी अपीलेट के लिए। लेकिन अब जो है सुप्रीम कोर्ट बन गया है यूके में अंडर कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स एक्ट, लेकिन उससे पहले जो है वो House Of Lords में ही उनके अपीलेट होती थी फाइनल। तो उसका मतलब House Of Lords के पास इतनी पावर्स थी कि वो जुडिशल पावर रखता था अपने पास, लेकिन अब इस तरह का कुछ नहीं है। इसका मतलब ये पावर्स भी अब ऐसी नहीं रही, क्योंकि अब वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट बन चुका है, वो ही उनकी फ़ाइनल जो है अपीलेट कोर्ट होती है। Fourthly and lastly executive powers भी इनकी इसकी लाइट सी हैं कि यही वो जो कैबिनेट में भी एक अपना शेयर रखता है, इक्वल तो नहीं कहेंगे, थोड़ा बहुत शेयर रखता है इस तरह से कि वो चेक एंड बैलेंस रख सकता है या पूछताछ कर सकता है गवर्नमेंट से कि जो भी वो पॉलिसीज़ बना रहे हैं उसमें बोल सकता है, बात कर सकता है, डिबेट में हिस्सा ले सकते हैं ये तमाम जो लॉर्ड्स हैं, और साथ साथ अगर वो चाहें तो क्रॉस क्रॉस एग्जामिन भी करवा कर सकते हैं जो भी सारे मिनिस्टर्स हैं कैबिनेट के। लेकिन फिर भी कैबिनेट जो है वो House Of Lords के लिए आ, उनको नहीं रखती कि उन्हें जवाबदेह हो, वो House Of Commons को जवाबदेह है लाजमी। मतलब तमाम जो पावर्स ज़्यादा हैं वो House Of Commons के पास है, वो जो कैबिनेट है वो भी जवाबदेह है House Of Commons को rather than the House of Lords. So ये सब था House Of Lords के हवाले से। उम्मीद है आप सबको समझ आया होगा कि House Of Lords की evolution क्या थी और साथ साथ इसके लॉर्ड्स जो हैं वो होते कौन से, इनकी सेवन टोटल जो है वो कैटेगरीज थी और साथ साथ इसकी के पावर्स और फंक्शंस क्या होते हैं, जो हमें पता चल पता चले कि सिर्फ माइनर से होते हैं और ना ही तो उनकी कोई फ़ीस वगैरह होती है। अगर हम देखें ना कि सैलरीज़ अगर हम बात करें तो सैलरीज़ भी इनकी नहीं होती, वो बस जस्ट बैठते हैं, ये समझें उनको बस इज़्ज़त होती है एक। जैसे कि हमने उनकी कैटेगरीज भी पढ़ी तो हमें यही पता चला कि सिर्फ वो लोग आ रहे हैं जो एरिस्टोक्रेट होते हैं, वेल्दी लोग, नोबल लोग, वो बस बैठते हैं क्वीन के साथ, उठते बैठते हैं, क्वीन के साथ खाना खाते हैं या फिर उसके साथ कहीं चल जाते हैं। ये छोटे मोटे काम होते हैं, वरना उनका लेजिस्लेशन में कोई काम नहीं है, ना उनके पास और किसी किस्म की पावर्स हैं, बहुत माइनर सी हैं अगर हैं भी तो। तो ये सब इसकी पावर्स थी। उम्मीद है आप सबको समझ आया होगा। जज़ाकुमुल्लाह खैरा।